हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल मेडिसिन Knowledge में। दोस्तों, आज इस वीडियो में जानकारी लेंगे rapitusplusyrup के बारे में। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करना ना भूलें और घंटी के बेल आइकन को दबा दें जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। चलिए दोस्तों, बिना देरी किए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। दोस्तों, इस वीडियो में जानकारी लेंगे rapitusplusyrup के कंपोजिशन क्या है, इसके यूज, डोज, प्राइस और साइड इफेक्ट के बारे में सारी जानकारी लेंगे। दोस्तों, बिना स्किप किए लास्ट तक वीडियो देखें जिससे सही जानकारी आपको मिल सके। दोस्तों, rapitusplusyrup को मैक्लियोड्स फार्मास्यूटिकल कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है, जो 100 एम एल के पैक में आता है, जिसका प्राइस पंचानवे रुपये है। दोस्तों, यह सिरप आपको आसानी से किसी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप पर मिल जाएगी। अब जानकारी लेंगे इस सिरप के कंपोजिशन के बारे में, यानी इस सिरप में कौन-कौन से ड्रग्स के कंटेंट मिले होते हैं। कंपोजिशन की बात करें तो इस सिरप में Levodropropizine I P thirty M G, chlorpheniramine maleate two M G drugs के कंटेंट मिले होते हैं। दोस्तों, एक ध्यान देने वाली बात यह है कि यह सिरप लाल पट्टी यानी शेड्यूल जी ड्रग्स के कैटेगरी में आता है, इसलिए इस सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह से करें। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इस सिरप के यूज के बारे में, यानी इस सिरप को किन-किन स्थिति यानी प्रॉब्लम होने पर यूज कर सकते हैं। तो इस सिरप में दो दवाओं का मिश्रण होता है, Chlorpheniramine मैलेट या एक एंटी एलर्जिक है जो हिस्टामाइन नामक केमिकल मैसेंजर के प्रभाव को रोककर एलर्जी से जुड़ी खांसी को कम करता है। और दोस्तों, दूसरा है Levodropropizine, या एक खांसी कम करने वाला तत्व है जो मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधियां को कम करके खांसी से राहत देता है। दोस्तों, इस सिरप का यूज डॉक्टर किन-किन समस्याओं में यूज करते हैं। इस सिरप का यूज एलर्जी की समस्या को दूर करने में किया जाता है। साथ ही दोस्तों, इस सिरप का यूज सर्दी, जुकाम, नाक बहना, खुजली होना, कफ एंड फ्लू की समस्या होने पर डॉक्टर इस सिरप का उपयोग करते हैं। साथ ही दोस्तों, इस सिरप का यूज पित्ती, धूल से एलर्जी होने की समस्या, साथ ही दोस्तों खांसी की समस्या होने पर इस सिरप का यूज करते हैं। दोस्तों, यह वीडियो जानकारी के लिए बनाया गया है, इसलिए सिरप का यूज डॉक्टर की सलाह से करें। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे डोज के बारे में। दोस्तों, डोज की बात करें तो डोज पेशेंट की एज और वेट के कंडीशन के हिसाब से अलग-अलग होता है, इसलिए सिरप का यूज डॉक्टर की सलाह से करें।
दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इस सिरप से होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों, अगर आपको इस सिरप से एलर्जी या ओवरडोज होने पर कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि मतली या उल्टी होना, कब्ज़, मुंह में सूखापन होना, नींद आना, थकावट, चक्कर आना, ध्यान देने में कठिनाई होना, यानी धुंधला दिखाई देना हो सकता है। ऐसी कंडीशन में इस सिरप का यूज ना करें और तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, ये थी सारी जानकारी rapitusplusyrup के बारे में। दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। बस दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई वीडियो के साथ।